अब हम देखते हैं free fall से संबंधित कुछ उदाहरण। एग्जाम्पल 10.2 पर आते हैं। इस एग्जाम्पल में लिखा है a car falls off a ledge and drop to the ground in 0.5 second. एक कार है, वो कहीं से गिरती है और 0.5 सेकेंड में वो ज़मीन पर आ जाती है। मींस पहली चीज़ जो हमें यहाँ पर पता चलती है वो है टाइम, और क्वेश्चन में दे रखा है 0.5 सेकेंड। आगे लिखा है let g is equal to 10 metre per second square for simplifying the calculation. Calculation को आसान करने के लिए g का मान यहाँ पर 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लिया गया है। तो दूसरी चीज़ है g जो क्वेश्चन में हमें मिली हुई है। पॉइंट नंबर वन, धरती पर टकराते समय कार की चाल क्या होगी? हमें बताना है जब वो कार ज़मीन पर टकराएगी तो उस समय उसकी स्पीड क्या होगी। तो एक चीज़ हमें यहाँ पर चाल है जो हमें नहीं पता है, जो हमें पता लगानी है। सेकंड पॉइंट है what is its average speed during the 0.5 second. गिरने से लेकर ज़मीन पर टकराने तक उसकी औसत चाल क्या है। दूसरी चीज़ हमें पता लगानी है एवरेज स्पीड। और तीसरा पॉइंट है धरती से कगार कितनी ऊंचाई पर है। हमें पता लगाना है किस हाइट से कार गिरी है, तो हाइट भी हमें यहाँ पर नहीं पता है। हम जानते हैं इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए हम तीन इक्वेशन ऑफ मोशन काम में लेते हैं। तो पहले हम उन तीनों इक्वेशन को नोट कर लेते हैं। पहली इक्वेशन है v is equal to u plus g t. दूसरी इक्वेशन है s is equal to u t plus half g t square. और तीसरी इक्वेशन है v square is equal to u square plus two g h. यहाँ हम देखते हैं कि एक कार है और वो ज़मीन पर गिरती है। जब एक कार ज़मीन पर गिरती है तो उसकी स्पीड लगातार बढ़ती चली जाती है और हम जानते हैं कि जब स्पीड लगातार बढ़ती है तो उस समय हम g को पॉजिटिव मानते हैं। तो हमने इन इक्वेशन में पहले से ही g को पॉजिटिव लिया हुआ है। यहाँ पर इन तीन इक्वेशन में पांच क्वांटिटी हैं जिनका हम प्रयोग करेंगे। वो क्वांटिटी कौन-कौन सी है? पहली है u, दूसरी क्वांटिटी है v, तीसरी है h, चौथी है t, और पांचवी है एक्सीलरेशन जी। क्वेश्चन देख के हमें सबसे पहले पता लगाना है कि हमें क्या-क्या वैल्यूज़ पता हैं। तो सबसे पहली चीज़ u। U होती है इनिशियल वेलोसिटी यानी प्रारंभिक वेग। कहाँ से कार ने गिरना शुरू किया? तो लिखा है कार किसी कगार से गिरती है। जब कोई चीज़ गिरती है तो उस समय उसकी स्पीड जीरो मानी जाती है। तो u की वैल्यू हो जाएगी जीरो मीटर पर सेकेंड। अब बात करते हैं v की। V है फाइनल स्पीड और क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है धरती पर टकराते समय चाल क्या होगी। इसका मतलब है हमें ये पता नहीं है। तीसरी चीज है हाइट। क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है धरती से कगार की ऊंचाई कितनी है, मींस हमें हाइट भी नहीं पता। चौथी चीज है टाइम। क्वेश्चन में लिखा है एक कार गिरती है और गिरने में 0.5 सेकंड का समय लगता है, मीन्स हमें टाइम पता है 0.5 सेकंड। और पांचवी चीज़ है जी, और क्वेश्चन में उसका मान भी दिया हुआ है, वो है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो सबसे पहले हमें देखना है इन पांच क्वांटिटी में से हमें दो क्वांटिटी पता नहीं है और तीन क्वांटिटी हमें पता है। अब हम देखते हैं इन तीनों इक्वेशन में से कौन सी इक्वेशन है जिनकी वैल्यूज़ हमें पता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इक्वेशन नंबर वन की। इक्वेशन नंबर वन में हमें v नहीं पता, हमें u मालूम है, हमें g मालूम है और हमें t मालूम है। तो हम देखते हैं कि हमें v नहीं पता लेकिन बाकी सब चीज़ें पता हैं, तो हम इस इक्वेशन की मदद से v की वैल्यू पता लगा सकते हैं। तो हम सबसे पहला पार्ट करते हैं v की वैल्यू पता लगाने का। तो इक्वेशन यूज़ करते हैं v equal to U plus A T. हम जानते हैं हमें v की वैल्यू नहीं पता, तो हम v को एज इट इज़ लिख देते हैं। U की वैल्यू क्वेश्चन में है जीरो और एक्सेलरेशन की वैल्यू है टेन और टाइम की वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट फाइव। इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने से हम देखते हैं ये आ जाता है ten into five upon ten, decimal हटाएंगे एक दस आ जाएगा और यहाँ से v की वैल्यू आ जाती है फाइव मीटर पर सेकेंड। तो क्वेश्चन का पहला पार्ट हम कर चुके हैं जिसमें हमने पता लगाया कि ज़मीन पे टकराते समय कार की चाल फाइव मीटर पर सेकेंड होगी।
अब दूसरे पार्ट पर आते हैं। दूसरे पार्ट के लिए हमसे पूछा गया है इस 0.5 सेकंड के दौरान इसकी औसत चाल क्या है। औसत चाल मीन्स एवरेज स्पीड। हम जानते हैं जब भी हमें किसी चीज़ का औसत या एवरेज निकालना होता है तो हम जितनी क्वांटिटीज़ हमें मालूम है उन सब का टोटल करते हैं और जितनी क्वांटिटीज़ होती हैं उनसे डिवाइड कर देते हैं। यहाँ पर हमें पता लगाना है चाल, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में सिर्फ हमें दो चाल पता हैं, एक तो u है और दूसरी v है। ये दोनों क्वांटिटी हैं तो हम 2 से डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ से हम औसत चाल पता लगा सकते हैं। U की वैल्यू है 0, v की वैल्यू है 5, 2 से डिवाइड करेंगे तो औसत चाल आ जाएगी 2.5 मीटर प्रति सेकंड। अब तीसरे पार्ट पर आते हैं। तीसरा पार्ट है धरती से कगार कितनी ऊंचाई पर है। ऊंचाई का मतलब है दूरी। तो इक्वेशन नंबर 2 में भी हमारे पास दूरी है जिसको हमने s से लिखा हुआ है, और इक्वेशन नंबर 3 में भी हमारे पास h हाइट है। तो हम इन दोनों में से किसी भी इक्वेशन को यूज़ करके ये थर्ड क्वेश्चन कर सकते हैं। तो हम इक्वेशन यूज़ करते हैं equation number 3, v square is equal to U square plus two G H. हम जानते हैं v की वैल्यू 5 है तो हम लिखते हैं 5, स्क्वायर कर देते हैं इसका। U की वैल्यू 0 है तो इसकी जगह हम लिखते हैं 0, g की वैल्यू 10 है तो उसकी जगह 10 और h की जगह हम h लिखते हैं। और इस तरह से इसको सॉल्व करते हैं तो 5 का स्क्वायर हुआ 25, 0 प्लस ये हो जाएगा 20 इंटू एच, और यहाँ से हम देखते हैं हाइट की वैल्यू आ जाती है 25 अपॉन 20, इसको डिवाइड कर देते हैं, 5 5 जा 25 एंड 5 4 जा 20, तो आंसर आ जाता है 5 अपॉन 4। थोड़ा सा और सॉल्व कर लेते हैं तो ये आंसर आ जाएगा 1.25 मीटर। तो इस तरह से हम देखते हैं ये हमारा पहला पार्ट हुआ वेलोसिटी निकालने का, ये हमारा दूसरा पार्ट हुआ एवरेज स्पीड यानी औसत चाल निकालने का, और ये हमारा तीसरा पार्ट हुआ हाइट निकालने का। तो ये है हमारा एग्जाम्पल नंबर 10.2। अब हम आते हैं उदाहरण संख्या 10.3 यानी कि एग्जाम्पल नंबर 10.3 में। क्या लिखा है इसमें? इसमें लिखा है एक वस्तु को ऊर्ध्वाधर दिशा में ऊपर की ओर फेंका जाता है। तो पहला चेंज तो ये, पिछले क्वेश्चन में उस कार को नीचे गिराया गया था लेकिन इस बार ऊपर की तरफ फेंका जाता है। तो यहाँ हमें ध्यान रखने वाली बात है, जब किसी चीज़ को ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो इक्वेशन में g की वैल्यू को हम नेगेटिव साइन लगाकर इस्तेमाल करते हैं।
आगे लिखा है यह 10 मीटर की ऊंचाई तक पहुंचती है। दूसरी चीज़ हमें यहाँ से पता चलता है कि वो जिस हाइट पर जा रही है वो हाइट है 10 मीटर। फर्स्ट पार्ट, वस्तु कितने वेग से ऊपर फेंकी गई थी, यानी कि शुरुआत में जब इसको फेंका तो उसकी स्पीड कितनी थी, मीन्स हमें पता लगाना है u, इनिशियल वेलोसिटी। और दूसरा पार्ट है वस्तु द्वारा उच्चतम बिंदु तक पहुंचने में लिया गया समय। तो पहले हम तीनों इक्वेशन लिखेंगे और फिर उस इक्वेशन की पांचों क्वांटिटीज को हम नोट कर लेते हैं। हम देखते हैं हमने यहाँ पर तीनों इक्वेशन लिख दी है। इस इक्वेशन में ध्यान देने वाली बात है, हमने माइनस साइन का इस्तेमाल किया है क्योंकि ऑब्जेक्ट को हम ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं। अब हम देखते हैं हमारी जो पांच क्वांटिटीज हैं, एक तो u, दूसरी है v, तीसरी है h, चौथी है टाइम और पांचवी क्वांटिटी है g। हम देखते हैं इनकी वैल्यूज क्वेश्चन में कहाँ हैं। सबसे पहले लिखा है वस्तु को ऊपर की तरफ फेंका जाता है और 10 मीटर हाइट तक पहुंचती है, यानी हाइट हमें मालूम है 10 मीटर पर सेकेंड। कितने वेग से ऊपर फेंकी गई थी, इसका मतलब है इनिशियल वेलोसिटी u हमें मालूम नहीं है। वस्तु द्वारा उच्चतम बिंदु तक पहुंचने का समय भी हमें मालूम नहीं है, तो हमें t भी नहीं मालूम। अब बात करते हैं फाइनल वेलोसिटी। फाइनल वेलोसिटी वो वेलोसिटी होती है जो सबसे लास्ट पॉइंट पर हो। जब किसी ऑब्जेक्ट को हम ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो सबसे ऊपर जाने के बाद वो एक मोमेंट के लिए रुक जाती है, तो फाइनल वेलोसिटी इसकी हो जाएगी ज़ीरो। जब भी कोई ऑब्जेक्ट बिल्कुल उच्चतम बिंदु तक जाता है, मीन्स हाईएस्ट पॉइंट पर जब पहुंच जाता है, तो वहां पर एक सेकंड के लिए वो रुकता है और फिर वापस आता है। जब रुकता है उसी समय उसकी स्पीड होती है फाइनल स्पीड, और जिसकी वैल्यू है ज़ीरो। एक क्वांटिटी जो बची वो है g, यानी कि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, गुरुत्वीय त्वरण, और हम जानते हैं हमें वो लेना है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब हम पहली इक्वेशन को देखते हैं। पहली इक्वेशन में v है फाइनल वेलोसिटी और हमें फाइनल वेलोसिटी मालूम है, u है इनिशियल वेलोसिटी और हमें इनिशियल वेलोसिटी यानी कि प्रारंभिक वेग नहीं मालूम। G और t की बात करते हैं तो हमें g मालूम है, हमें t नहीं मालूम। तो इस इक्वेशन में हमें u भी नहीं मालूम और हमें t भी नहीं मालूम, तो इस इक्वेशन का हम इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि इन चार में से हमें दो चीज़ें मालूम नहीं है और दो चीज़ें मालूम हैं, तो हम इस तरह से इन चीज़ों को कैलकुलेट नहीं कर सकते। हम किसी दूसरी इक्वेशन की बात करते हैं। इक्वेशन नंबर टू पर आते हैं।
इक्वेशन नंबर टू में है एस, एस है हाइट और हमें हाइट मालूम है। यू और टी में से हमें यू नहीं मालूम, हमें टी मालूम है। जी और टी में से हमें जी मालूम है, हमें टी नहीं मालूम। यहाँ पर हम देख सकते हैं हमें यहाँ पर भी इनिशियल वेलोसिटी यू नहीं पता और हमें टाइम भी नहीं पता। तो इस तरह से यहाँ पर भी दो दो चीज़ें हमें नहीं मालूम, तो इस इक्वेशन को भी हम उपयोग में नहीं ले सकते। तो अब बची सिर्फ तीसरी इक्वेशन। तो हम तीसरी इक्वेशन को इस्तेमाल करते हैं, v square is equal to U square minus two G H. यहाँ हम देखते हैं फाइनल वेलोसिटी v की वैल्यू है जीरो, स्क्वायर है तो हम स्क्वायर लगा देते हैं। U इनिशियल वेलोसिटी है हमें नहीं मालूम, हमने u की जगह सिर्फ u रख दिया। g की जगह हम रखते हैं दस और h की जगह भी हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है दस। तो इसको हम सॉल्व करके u की वैल्यू पता लगा सकते हैं। और यहाँ से हम देखते हैं u square is equal to two hundred और u का मान आ गया दो सौ का अंडर रूट। और इसको सॉल्व करेंगे तो u का मान आएगा चौदह दशमलव चौदह मीटर प्रति सेकंड। तो इस तरह से हमें पहली क्वांटिटी u पता चल गई। अब हम दूसरे पार्ट पर आते हैं, वस्तु द्वारा उच्चतम बिंदु तक पहुंचने में लिया गया समय, मींस हाईएस्ट पॉइंट पर पहुंचने में कितना टाइम लगा। और टाइम पता लगाना है तो हम वही इक्वेशन यूज़ करेंगे जिसमें t आता हो। अब चूंकि हमें u मालूम चल चुका है तो दोनों में से किसी भी इक्वेशन को यूज़ करके हम अपना काम कर सकते हैं। तो इक्वेशन हम लेते हैं सबसे आसान वाली, v equal to u minus g t. V की वैल्यू जीरो, u की वैल्यू 14.14, g की वैल्यू 10 और टाइम की वैल्यू की जगह हम t लिख देते हैं और इसको सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करेंगे तो t की वैल्यू आएगी 14.14 अपॉन t, इसका मतलब है एक पॉइंट चार एक चार सेकेंड। तो इस तरह से हम दोनों चीज़ पता लगा सकते हैं। यहाँ पर एक बात ध्यान देने की है, इस क्वेश्चन में नहीं लिखा हुआ है कि g का मान कितना लेना है और हमने आसानी के लिए g को 10 ले लिया है। अगर हम g की जगह 9.8 लेंगे तो फिर यहाँ पर इस 200 की जगह हमारा आंसर आता 196 और ये आंसर हो जाता फिर 14 मीटर पर सेकेंड। अब हम आते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस पर। प्रैक्टिस क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है, what do you mean by free fall? मुक्त पतन से आप क्या समझते हैं? तो हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं, मुक्त पतन का मतलब होता है अगर किसी ऑब्जेक्ट को बिल्कुल फ्री तरीके से छोड़ दिया जाए और जब हम उसको फ्री करके छोड़ देंगे तो उस समय सिर्फ एक एक्सेलरेशन में वो चलता है और वो एक्सेलरेशन है g equal to nine point eight metre per second square. इसका मतलब है वो है पृथ्वी का त्वरण, means acceleration due to gravity. दूसरा क्वेश्चन है, what do you mean by acceleration due to gravity? गुरुत्वीय त्वरण से आप क्या समझते हैं? तो हमने अभी-अभी बताया, गुरुत्वीय त्वरण का मतलब है हमारी अर्थ जो फोर्स लगाती है उस फोर्स की वजह से एक एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है और उसी एक्सेलरेशन को हम गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का मतलब है एक्सेलरेशन ड्यू टू अर्थ। हम जानते हैं gravitation फोर्स होता है F। अगर हम न्यूटन्स लॉ को इस्तेमाल करें तो F equal to M A होता है। ये F है अर्थ का फोर्स, तो ये जो एक्सेलरेशन होगा वो अर्थ की वजह से जनरेट होने वाला एक्सेलरेशन हो जाएगा। तो यही है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी।